Hello Everyone, Welcome to Vishwa Karma Center आज की वीडियो में हम CITS 2022 test station के application form के बारे में बात करेंगे तो अब CITS 2022 test station के application form के बारे में जानने के लिए इस वीडियो में बने रहिए तो देखिए मैं अभी मौजूद हूँ निमी के official website पे CITS से related जितनी भी जनकारी होती है इसी website पे आती है तो देखिए अभी आप देख पा रहे होंगे अभी ADIT का results और counseling से related यहाँ पे आया है और CITS supplementary exam जिनका पिछले session में back लग गया हुआ जिनका अभी तक अब किसी करानवसों absent हो गया है उनका payment link यहाँ पे अक्टिवेट हुआ है और यह RPL के अंतरगत जो CITS होता है उनका भी registration and payment link के लिए यहाँ पे link अक्टिवेट हो गया है उनके लिए भी यहाँ पे information है और CITS 2022 ते इस session के application form के बारे में बात करूँ तो थर्ड वीक ऑफ जून में आने की संभावना है इसकी अगर थर्ड वीक ऑफ जून में इसका application form नहीं आता है तो फर्स्ट वीक ऑफ जुलाई में इसका application form आ जाएगा जब भी इसका date आता है यह application form के लिए link अक्टिवेट होगा तो मैं एक छोटी वीडियो से आपको जनकारी दे दूँगा इसके लिए आप मेरे चैनल को subscribe कर ल अगरी थैंक यू